कि वेरी वेरी गुड इवनिंग टू आल अफ यू डियर स्टुडेंट आज की क्लासिस पे हम डिस्टूस करने जा रहे हैं काल पीर्शन कॉफिसेंट ओफ कोर्रेलेशन और आप इसका फर्मुला क्या होता है आपके सामने स्क्रीन पर है कॉफिसेंट ओफ कोर्रेलेशन को वेरींस ओफ एक्स और वाई डिवाडिड़ बाई अंडर रूट वेरींस ओफ एक्स मल्टिप्लाई बाई अंडर रूट वेरींस ओवाई इसका अल्टरेट फॉर्मला क्या है को वेरींस ओफ एक्स वाई डिवाडिड़ बाई अंडिस्ट इसका ये बिसिकली फॉर्मला है अब आपने ये फॉर्मला देखा है इसके मुझे लग नहीं रहा है आवाज आ रही है कि किसी बच्चे तरह से कनेक्ट नहीं कर पा रहा हूं हेलो बच्चे जब चैट में आके बताएं जब चैट आप करनी पा रहे हो अलाव तो है चैट आवाज आ रही है हेलो ठीक है चले स्टार्ट करते हैं क्लास फोड़ी लेटर जाएगे अच्छे समझेंगे अच्छे समझेंगे अच्छी टोपिक को वेरी वेरी गुड एवनिंग तो वाल फ्यू डियर स्टुडेंट आज के क्लासिस पे हम काल पियर्सन कोफिसेंट ओफ को रिलेशन के टोपिक को अच्छे समझेंगे आप इसका फॉर्मला भी अपने सामने आप इस स्क्रीन पर देख सकते है को वेरींस ओफ एक्स वाई डिवाड़ीर बाई अंडर रूट वेरींस ओफ एक्स मंटिप्लाई बाई वाई और इसका अपने एक अल्टनेट फॉर्मला भी है को वेरींस ओफ एक्स वाई डिवाड़ीर बाई स्टंडर डिविशन ओफ एक्स मंटिप्लाई बाई स्टंडर डिविशन ओवाई आपके दिमाग में सो सवाल आगे होंगे और आप देखीएगा जितने भी भारत में बड़े से बड़े टीचर हैं वो सब के सब यूटूब पे हैं और अगर आप इनमें से किसी भी अगर आप की क्लासिस को देखोगे टॉपिक का नाम डालोगे कॉपी सिंट और को किस यूज में आता है आप इसका यूज कहां करेंगे हाँ यह बताने के लिए सारे के सफरा यूटूब भरावा है कि इस हत्यार को चलाना कैसे है लेकिन यह हत्यार चलाना कहा है इसका ग्यान नहीं दे रहे तो बहुत खतरना ग्यान हो गया आपको हत्यार चलाना सिखा दे बढ़ यह नहीं सिखाएं कि चलाना कहां पर है तो आप क्या करेंगे उस सो गलती से अपने उपर ही चला बैठेंगे जैसे छोटे बच्चे के हाथ में अगर आप पिस्टल दे दे वो बता दे ऐसे चलाते हैं वो क्या करेगा घर के अंदर आप इस खंदादा लगाईए तो क आपको नॉलेज नहीं है डीप में चीजों की तो यह सारका सारा ग्यान आपके लिए जो है अगर आप इसको यूज नहीं कर सकते तो आगे आप सर्वाइब करेंगे ट्रबल करेंगे तो बड़े डिटेल में समझने की रिक्वार्मेंट है एक तो अपने आने वाले फीचर पर के लिए भी और अभी करेंट में जो आपका सेमेस्ट्र चल रहा है उसके सिलिबस के प्रस्पेक्टिव से भी अभी जो आपके करेंटर पर सिलिबस चल रहा है उसमें आपको फॉर्मूला ये आपको कितनी पड़लों को रहे गा ही नहीं तो अगर आप concept को समझेंगे त सवालों के अंदर आप सवाल आपको उढ़ा नहीं सकता, आप इसली पकड़ लेंगे, तो बहुत डिटेल में समझने की जरूरत है, और मैं कोशिश सबसे पहले मैं इसके कोशिंस पर मैं लेकर करके आपको नहीं जाओंगा, देख रहे हैं कोशिंस तो हैं बच्चे, मैं कोश उसके बाद हम जाएंगे, इसका formula क्या है, उसके बाद हम जाएंगे कि सवाल होता क्या, उसके बाद समझेंगे कि चीजें किस तके से questions में attempt करना है, तो चलिए बच्चे, आज की classes में सबसे पहले, मैं इस topic को start करूँ, उससे पहले मैं इसके concept पे उपर बात करूँगा, हाँजे, देखेंगे, topic क्या हमारे पास पहले है, डिस्पर्जन, एक topic होता है डिस्पर्जन, कहानी इसकी सुरवात होती है, डिस्पर्जन से, अब डिस्पर्जन क्या होता है, सवाल अब यह है, तो आज़े डिस्पर्जन को समझते हैं, डिस्पर्जन को समझने के लिए आपको पहले average को समझना होगा, एक example लेता हूँ, बच्चे मान लेजिए, आप अमेरिका में कोई एक person बैठा हुआ है, और वो सोचता है कि इंडिया के अंदर मैं एक showroom स्टार्ट करूं, जिसमें branded चीज़े रखूंगा मैं, और क्योंकि इंडिया के population बहुत जादा है, crowded area है, demand जादा होगी, तो अच्छा profit gain कर सकते हैं, ऐसी possibilities हैं, तो उसने plan करा कि इंडिया के अंदर branded चीज़ों की जो इस showroom को establish किया जाए, और रहता वो अमेरिका में हैं, इंडिया कोई खास पहले कभी आया भी नहीं है, बस से सुना है, पैसा है, सुस्ता invest करने की बस, तब ऐसे showroom को खोलने के लिए पहले तो क्रोड़ों रुपए का उसको जो है building वगएरा, या फिर उसको लाको रुपए का rent, उसके बाद उस सारा का सारा जो स्टॉक वगएरा manage करेगा, कड़ोर रुपए का investment है, और फिर profit and loss उसके बाद स्टार्ट होता है, और उसको यहां के बारे कुछ पता भी नहीं है, तो risky है, एक सीधा खोल देना, पहले वो सर्वी करवाए का, कि भाई, मैं जो brand मेरा है, वो starting ही 15,000 रुपीज से है, 15,000 रुपीज से start है, और अगर लोगों की income का level अगर ये काफी अच्छा नहीं हुआ, तो वो तो इसको affordी नहीं कर पाएंगे, तो इसलिए वो समझदार है, वो कहें पहले survey करवाते हैं, और लोगों की average income क्या है, अब average का क्या roll है, अब उन्होंने बोला, लोगी income के बारे में पता लगाते हैं, तो किसी एक को appoint कर दिया, उस area में जहाँ पर showroom को establish करना है, और बोला कि उसके आस-पास के सभी city का, पूरी city का, आप income पता करके बताओ कि लोगे income क्या है, Mr. X को appoint कर आ है, Mr. A ने, Mr. American, जो भी है, Mr. A, ने, Mr. X को appoint कर दिया, या Mr. I को appoint कर दिया, किस एक Indian को appoint कर दिया, Mr. A ने, किस American ने, और Mr. A क्या कहता है, जो एक Indian अपॉइंट कर रहा है किसी को, वो कहता है Mr. A को, American को, Sir, लोगों के सरवे करवाया, लोगों के income का पता लगाया है, कुछ income इस तरीके से है, कि ए एक के इनकम 18,000 एंचे इनकम 25,000 ए एक के इंकम 5,000 ए एक की इंकम 50,000 हजारों लोगों का देटा क्या ऐते फोन पे देगा और ऐसे अगर फोन पे देवीस देगा तो वो सुनकर कि किसी conclusion पर जा पाएगा कुछी कम किसी की ज़्यादा खुद इतने मेहनत करने के बाद भी data collect करने के बाद भी इतना बड़ा data express करने के बाद भी सुनने के बाद भी हो किसी conclusion पर नहीं जा पाएगा कि establish करना या नहीं करना है तो best तरीका क्या है कि उसको एक average salary बता देने हैं उस city की इसका क्या मतलब है जो भी लोग आंकर रहे हैं उनकी income का sum कर देते हैं और जितने भी number of persons से उसे divide कर देते कि average salary बताएते हैं और average salary यहाँ पर यह बता दिया कि sir average salary यहाँ की जो है लोगों की 15,000 रुपीस पर मन्त है उसका ब्रैंड ही start होता है 14-15,000 रुपीसे तो वो decision ले लेगा यार नहीं लोग की income इतनी नहीं है जो कि मेरे ब्रैंड को afford कर पाए पूरी income ही इतनी है जो मेरे ब्रैंड की price है तो final decision यह लिया जाएगा कि यहाँ पर मुझे अपना शौर में start नहीं करना है क्योंकि यहाँ पर मुझे loss हो जाएगा लोग इसको buy नहीं करेंगे मेरे जो goods को product को और वो company एक heavy loss से अपने आपको बचा लेती है किसके help से एक average की help से stats की help से यह importance से stats की और average क्या था आपको पता लगा data का sum divided by number of observation कि each पर क्या sharing है सर average यह है लेकिन average अब मान लो अगर ऐसे होता मेरे बात समझे पहले तो average को देख कर अब करके आप decision ले सकते हो यह बताओ पहले मुझे क्या average से आप अपने एक decision पर पहुंच सकते हैं हाँ average से आप decision ले सकते हैं आप ऐसा कह रहे हैं बच्चे क्यों कई बार average धोका दे देता है आपको बड़ा नुक्सान करवा देगा average कई बार जो सच्चा ही है उससे अलग भी कुछ हो सकता है कैसे समझेगा उस city में मुकेस अमानी का भी अगर मैं घर डाल दूँ example के लिए समझ लिजिए एक ऐसी city है वहाँ पर एक मुकेस अमानी जी भी रहते है और उनकी income कितनी ज़्यादा है आपको पता है बाकी लोग की income कम है तो एक सिर्फ मुकेस अमानी के वज़े से average income कितनी ज़्यादा हो जाएगी भाज सब 5 लाक रुपे परमन्त average income है आपको क्यों हाँ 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 शोर्म स्टार्ट करना चीए लगाओ पैसा पंदर है रापेस का ब्रैंड है पांच लाक रुपे की लोगे average income है स्टार्ट करो शोर्म पता लगा भाज सब कुछ बिकी नहीं रहा है आपको कैसे नहीं भिकरा है लोग तो यहाँ पर बड़े पांच पांच लाक रुपे महिना कमाने वाले थे पता लगा average के अंदर एक बंदा था अम्मा ने जिसकी इतनी ज़्यादा income थी कि उसने पूरा का पूरा जो है डेटा ही influence कर दिया अपने इंडिजुलेटी से तो वहाँ average बहुत हाई आ गया था बड़ सच्छा ही reality है कि बाकी लोगों की income इस लेवल के नहीं थी तो बताइए जरा average में कोई एक डेटा ऐसा हो सकता है जो पूरे average को influence कर सकता है या नहीं कर सकता है अब आपकी classroom की में बात कर देता हूँ आपकी classes में इस समय 20 साल और 19 साल के बच्चे मैटे हुए 20 साल के बच्चे मैटे हुए और इसी class में 100 साल का बंदा भी बिठा दूमें तो आपकी average कहा जाएगी पहुंझ जाओगे 28-30 पे जबकि ऐसा classes की reality नहीं है आवरेज निकाल लिया और उस पर डिजन ले लिया average कितना reliable है कितना original है कितनी reality को express कर पा रहा है उस चीश को भी हमें check करना चाहिए और उस चीश को check कैसे करते हैं मेरी बात समझेगा उस चीश को हम check करते हैं किसको average कितना original है डेटा को कितने चीश तरीके से वह express कर पा रहा है चिंगे ने पता रहा है डेटा आकास है average पाताल बता रहा है जड़ेटा पाताल है average उसको आकास बता दे रहा है तो सारा कर सारा रोजाहनी गलत हो जाएगा बिसन ही गलत दिसा में चली जाएगी तो average के उपर blind trust करना ठीक नहीं है मतलब mean के उपर हमें mean कितना original है उसको भी हमें check करना चाहिए कैसे check करेंगे समझेगा एक example लेता हूँ सारी कहानी समझ में आपको आजाएगी धिरी दी दे बस comment बे comment चलाते रही हो चलाते रहे न ऐसे सुनों करके मत बैटो देखो बच्चे एक डेटा है चीक है और डेटा मैं मान लेता हूँ कि डेटा क्या है हमारे पास में दस बारा पांच साथ आठ दस दिखीगा 20 ठीक है यह कुछ डेटा ले लिया मैंने अब यह डेटा है इसका में मीन निकालना चाहतू मिन क्या होगा तो मीन आपको पता है कैसे निकालते unserem करेंगा तो डेटा का सम कितना है आपके पास है बीस और दस तीस तीस और आपके पास क्रें permet देख लेते हैं 20 और 10 30 38 38 और आपका साथ 45 और पांच 50 और कितने हैं डिवाइड़ी बाइफ 5 तो मीन एवरिज कितना है आपका 10 आवरिज आया तो मैं यह मिमीन मतलब कि मेरा डिटा लबल लबल टैन के असपास है या फिर मैं इसमें अब यह क्या चीज़ है आप मार्क्स बताएता हूं या फिर आप एज बता दो या फिर आप वेट कुछ भी आप मान लीजिए बच्चे कोई फ्रक भी बढ़ता इससे आप चलिए एज मानना चाते है एज मान लें कि एक बाच्या पात साल का एक बच्चासा साल का परिवारे मां बच्चा आट साल का हि और आपका Listening basically कितने दुसरे से distance पर है कितने distance पर रहें यह distance पर है इससे 5 की की आपकर सब्सक्राइब इस सब्सक्रानेजिद्ष और दस मैंने सब्सक्राइब अब मुत सद्रेस्दपर क्यों इससे दिग्सस्राइब अर्म्री कितना ऌफ रहें यह कितने डिस्टेंस पर है यह दो के डिस्टेंस पर है यह कितने डिस्टेंस पर है यह बात समझ रहे हैं आप कैसे कर रहा हूं यह कितने डिस्टेंस पर है यह डिस्टेंस पर है यह जीरो डिस्टेंस पर है और यह कितने डिस्टेंस पर दस पर दस पर यह कह डिस्टेंस डि विचलन भी कहते हैं इसको अब जो डिफरेंसिस है मीन और एक्चुल डिटा के बीच का बेसिकली इस पूरा पूरा डिफरेंस कितना निगल करके आया हमारा दस दो बारा बारा और तीन पंदरा पंदरा और पंदरा और पांच बीस और यह जो डिस्सन्स है इस डिस्सन्स को दोबारा में मीन निकाल रहा हूं पांच ओपे तो एवरेज डिस्सन्स क्या आया चार इसका मतलब यह है कि मेरा मीन दस है और यह डिस्सन्स एवरेज जो है बोल दो है जो distance का जो division है उसका भी average है तो मेरा mean 10 है लेकिन मेरा actual data mean से लबबग लबग जो है औसतन 4 की दूरी पर बना हुआ है तो अगर मेरा mean 10 है और औसतन दूरी 4 की है तो कोई data 14 भी हो सकता है कोई data 6 भी हो सकता है मतलब कि कहीं नहीं differences 4 का maintain है तो इसका मतलब है कि 10 मेरा mean है कोई 4 उपर और 4 नीचे इस distance पर data मेरा चल रहा है कोई 4 उपर है तो कोई 4 नीचे तो मेरे mean और actual data basically दूरी से 4 की दूरी बनाए हुए तो mean 10 और 4 की दूरी बनाए हुए तो बड़ी दूरी है अब 10 समझ रहे है लेकि चार की distance चोदा भी हो सकता है तो इससे पता लगता है कि बिलकुल mean को यहां पर इतना reliable mean नहीं है जो बिलकुल data के close नहीं है हाँ अगर 10 मेरा mean था और एक मेरा average distance आजाता तो हाँ लबल लबक जो मेरा actual data इसके आसपास है या दो होता तो भी ठीक था चलो दस है तो कोई 12 कोई 8 है तो इसके आसपास है तो जो मेरा mean को ले करके image मेरे मन में set करना और actual ground पो जो image का होना उसके फर्क है तो यह basically क्या बता इसको हम बोलते हैं डेव डेवीशन इसको हम बोलेंगे mean deviation अब सेम चीज जब समझेगा यहां पर मैंने एक शीज करा क्या करा मैंने एक शीज को कि मैने जो difference लिया था मैंने सबको positive लिया था मैंने मैने के साइन को अवोईड कर दिया अटो यहां से लेकिन मैस करनित के अंदर क्या किसी साइन को अपने मताबित नजर अंदाज कर सकते हो नहीं कर सकते हो तो पूरे पूरे एक झाल कि कमेंट में बताओ बच्चे पहले बात सम्झ में आपको आया नहीं है तो आपको यह बात तो सम्झ में आ गई कि भाया मीन के उपर आंख बंद करके भरोसा नहीं करना माज समझ रहे हैंगा एक बैट्समें आया और पहले मैच में जीरो अगले मैच में जीरो अगले मैच में जीरो पाँच faster मैच में दो इवरेच स्कुर करने का उसका पहले में 0, 0, 0, 0, 200 रन मार दिये एवरेज के सम अफ रन दिवाड़ी बैप पांच ओहो एवरेज स्कोर क्या आया चालिस हरे मैच में आके चालिस की परफॉर्मेंस है यह मीन भाती जूटा और फ्रेव है तो हम मीन की रियल्टी चेक कैसे करते हैं हमें मीन डैविशन भी निकालना होगा चालिस का डिफरेंस है चालिस का डिफरेंस है चालिस का डिफरेंस है एक सो साथ का डिफरेंस है सॉल करेंगे जीरो चार आठ बारा सोला और च्छे आपका बाइस और दो और तीन और कितने मैच का हो गया पांच मैच का तो 54 Pete 50 and we 64 अच्छा Japanese मत रहा हुं चालीस है लेकिन मेरा एवरेज एक्षुल डिटा से क्या मतलब है इसका कि मेरा एक्षुल डिटा 2440 मत अरहा हुी तो βात तो नहीं है ह jealous यह दोका दे रहा है तो आपको किसे पता लग रहा है इसकी फरेविश यह पता लग पार आपको मीन डैवीशिन की थो तो मीन की मीन कितना reliability है उसके check करने के लिए हमें mean division की requirement होती है जो की mean और actual data की बीच के जो difference होता है उसका mean होता है कि मेरा mean actual data से और average cat distance maintain करके चल रहा है यह बास सोज में आपको आई अगर आपको यह बास सोज में आ गई है तो मैं उमीद करता हूँ कि आप आगे चल सकते हैं लेकिन यहां पर यह मैंने mean को मैंने mean कितना मेरा अरदिनल है mean मेरा कितना reliable है उसको मैंने check कर लिया mean division के throw सब कुस ठीक है बस एक समस्या है कि मैंने mathematical operation follow नहीं करा मैंने minus के sign को जबरदस्ती ignore मारा है जबकि गणित में स्टैट्स में आप ऐसे किसी चीज़ को आवड़ी नहीं कर सकते हो आपको पूरे का पूरा आपको method follow करना पड़ता है तो आए सेम एक्जांबल को प्रपर method से करते हैं जी हिरा कि पांठ ग्त आक्जाबच देटा मारे पास में गेज पांट है बिस हो है की सब् Richter मारे पास से की कि अध। यूदि का अथ मैं पांच थे पांच 179 ऑ जट गा ग्रद कंवा कि के बच्चे एक संख्यां सूं कि व्यन है कि इस कि बाता हुम है जैसे Wi-Îन citrus divided by 2, average 5 होगा मलब कि वननेनेन average दोनों डीटा 5-5 क्या स्पास है जबकि दोनों में से कोई भी 5-omos पास है नहीं है आपका average बता रहा है कि दोनों 5- aims 5-5 हैं पर दोनों में से ऐसा कुछ भी नहीं है एक एक है, एक nah है आजए हैं तो ये मुझे ये मेरा गल्स बताmax का इस बता लगेगा डिफरेंस देखो कितना यहां है निचार दीवाइड़ी वाई है चार तो मेरा अवरेज शिए प Harm और जो मेरा यह एक्च्तर डिटा से क्या डिस्स विंटीन करके चल रहा है यह चार का डेस्ट तो हे खुद पुरा पूल मिला करके पांच अ है पांचूर को और अच्छ डेटाइस के 14 अं Punkte हो मिन का इसका मथलब क्या हुआ यह चार जो है यह डिफरेंस हो सकता है मिरे अच्छल डीटा और अरिय colored difference है पांच गुना सो तो सौल करेंगे 20 मतलब की इसका मतलब यह है बच्चे मेरे मीन का 80% चीजें वैरी कर सकता है 80% जो मेरे actual data है उसका जो जो वैरी कर रहा है जो variance आ रहा है उसके अंदर वो लब लब मेरे मीन का 80% का आ तो मीन का इतना मीन इतना ज़्यादा वैरी कर दे न वह इसका 80% मेरे असी पसंट चीजें ज्यादा और कम हो सकती है तो किस बात का में है फिर तो किस बात का data को रिपरसेंट कर रहा है गुरूप को क्यों क्यों कर कर रहा है जब तेरे से बहुत दूर है चीजें बहुत नीचे हैं फिर किस बात क्या आप रिपर्द करने वाले की नंबर है कि मीन तो कैसा नंबर जो पूरे गुरूप को रिपर्द करें अब अपने क्लास्रूम में बच्छों को जड़ा है कि आवरेज निकाल कर देखो आप मेरे पास पर 1 क्या डिफरंस आया मेरे पास पर एक जमां करूmitmi छूसे टीम धिवाड़ कर रहा है और वह कर भी रहा है एक्शूल डीटा चछह और चार अब मेरे मेन पांच है, तो इसके आफपास किन चीजह है, बाथ समंझ रहे ह। तो ये देखेगा आपका मेन डैविशन इस बात को साबित कर दे रहा है, कि आप जो है, आपका मेन कितना रिलाइबल है, आपका mean जो है कितना reliable है यह क्या होता है इसको बोलते है mean division clear है लिखने मैंने minus के sign को क्या करा है इसमें avoid करा है तो चलिए अब minus के sign को हम avoid नहीं कर सकते हैं तो एक काम करते हैं सबसे पहले इसका mean निकालते हैं data का तो हम x bar equals to 30 और 38 और 45 50 divided by 5 और हमारे पास में क्या है 10 तो एक काम करते हैं small x ले लेते हैं आप db बोल सकते हैं इसको कोई दिखर नहीं है लोग db बोलते हैं division बोलते हैं basically क्या होगा कि x में से आप mean minus कर दो data में से average minus कर दो तो पांच में से 10 minus करोगे तो यह तो क्या हुआ यह तो माइनस का पांच आएगा माइनस साइन अवोइड नहीं करना वो ठीक आपने आपका mean deviation topic है वो आपको समझा दिया मैंने अब यह उसको पर question माइनस का sign आपके पास में तो लेकिन distance किसमें माइनस के sign में नहीं होता है तो क्या करें एक काम करते हैं माइनस के sign को avoid करने के लिए इसका square कर देते हैं माइनस के sign को avoid करने के लिए इसका क्या कर देते हैं काम square कर देते हैं ठीक है तो इसका square कर देते माइनस कहा हुप जाएगा पॉजिटीव हो जाएगा तो या जाएगा 25 ये होता है नो ये जाएगा चार जीरो एक सो जो डैवीशन था ना उसका मैंने स्क्यार मट निक्षैार कर दिया जो डिसंस ञास्का स्कUयर कर दीए क्यों तो क्यों माइम कर दोगे इतने पैनी क्यों इसको मैं भी रूट करके बापस कहानी चली जाएगे एक मेरी बास सुनो चे है मेरा दिल कर रहा है मैं इसको कर दूं किया फरक पड़ जाएगा इसके उपड़ ने क्या फरक पड़ जाएगा बताये तो सही अधिकार है तो ऐसे मैं स्कुर्ण करके बाद में रूट कर दूंगा कि समझ रहे हैं कानी को हां में इस्कुर् कर दिया उसलसे पहले जूफ मेरे पास में ये मेरे पास में आया 125 और 9 134 और 138 एम सिगमा एक्स के जाएगा और अगर मैं बच्चे वेिसका सिगमा एक्स को हुआ कर दूंद ऑथ क्या पांदूनेहद standing तेन बंदो ने 10 टीन पान सब्सक्राने 25तिश 25ish 27.56 इसका मैंने क्या ग़ाओ? सक्वार का सम करके डिवाइड कर दिया इस हो हम कह बोलते है इसको हम बोलते है वेरियंथ क्या में बोलते हैं इसकौं वेरियंस तो वेरियंथ के बारे में एक चीज़ आपको समझ में आई और मीन का डिफरेंस स्क्वाइर का स्म तो कि तो वियेंजियुस ऑफ एक्स कियसा निकला पता लगा वेरी इंस होता है लेकिन आपको पता है कि नो पर चाहिश तो नहीं है ना तो एक काम करते हैं हम फिर हिसको इसके ओपर रूट कर देते हैं जिसके उपर यह जब इस दिकार स्क्वार है इसको पर रूट करते हैं किसके उपपर सिग्मा एक्स स्क्वार बाई एन इसको पर रूट कर देते हैं या फिर हम जो हमने वेरियंस निकाला है वेरियंस ओफ एक्स निकाला है जो हमने इसको पर रूट कर देते हैं यह चीजें जो square करके effect पढ़ा वो effect को neutral कर दिये जाए तो अगर हम root कर देंगे इसका तो क्या आएगा हमारे पास में हाँ जी 27.6 का root 5.25 कुरे बच्छे 5.25 ऑप यहां देखें मिन क्या बता रहा था कि मेरा actual data मेरे मीन से मेरा मीन दस है और मेरा actual data मेरे मीन से 4 की दूरी बनांगे चल रहा है औस तर्षांद चार उपरे चार नीचे और मेरा variance निकाला फिर उसके negative sign को हटाने के विसके square कर उसका sum करके बाटा जिसका happening व्याइंस कहते हैं फिर सका अन्डर्ट रूंट कर देने यह वेर्शेंश यह क्या takiej अंदरूट ऑवेरियनस कुanza्डर ड्रूट इवेरिम margin क्या बोलते हैं कि स्टैंडर्स टैंडर्ड बड़ क्यों आया मैं या इसे टैंडर्ड आवियेशन कि एक इसा छिसका आपने के स्टंडर है क्यों स्टंडर्ड है किसे माइनस के साइन को आवोइड नहीं किया गया है बतो लेके चले हैं उसलिए स्टंडर्ड है in mathematical operation को फॉलो कर रहा है पुरी तरी किसे उसको में स्टंडर्ड बोलते हैं आपके मन में दिर दिरे फॉरमूला भी बस रहा होगा बच्चे और एक बात और समझे जिस तरीके से चाय से आप अपना मूड फ्रेश करते हैं चाय नहीं मिलता आपको तो आप कॉफ़ी पी करके अपना दिल बहला लेते हैं जिस तरीके से बॉल पैंसे आप दोनों का सेम परपस है, कि हमारा मीन कीतना ओरीजन। है कि हमारा जो average है वो कितना reliable है। उसको OFF करने के लिए, मीन डेवीशन के लिए वह उसका एक alternate way और है. तरीका मैंने डेवीशन को बताया। में तरहे बड़ाएगा। और जितना बड़ा आएगा आपको पता है कि मीन उतना कम रिलाइबल होगा इस मीन डेविशन वेरिंस जितना छोटा होगा रूट करके वैली उतनी छोटी बनेगे इस तन डेविशन उतना छोटा होगा इसका मतलब यह है कि आपका मीन और एक्ट्वल डीटा के बीच का सब्सक्राइब आपको मुझे पूरे उमीद है कि आपको वेरिंस का फॉर्मला भी समझें आ गया होगा बेशिकली एक्ट्वल डीटा और मीन के जो डिफ्रेंसिस है उसको नेगिटिव साइन में आ गया तो उसको स्क्वार कर दिया उसका संब्सक्राइब कर दिया यह वेरिंस हो गया है क्लेरे बच्चे अब कॉफिसेंट का क्या मतलब होता है कॉफिसेंट ओफ को रिलेशन उस बात को भी समझेंगे हम फिलाल आप इस बात को समझ पाए यह बताए एक चीज एक चीज करके हम सब पर आएंगे चलिए अब देखेगा अब आपको होसंये में सब्सक्राइगा को वीरillon को वेरिंस लास्ट क्लस्ट और सब्ढ़ाए था आपको मैंने को वेरिंस रथत्द देखिंगा कि लास्ट क्लासिज में उपने नहीं पड़ाता आपने को विरिंस एक्स अन फाई को रिलेशन ठापिक चल रहा हमारा दो डीटा के बीच में जो रिलेशन होता है उसको रिलेशन कहते हैं पॉजिटिव रिलेशन और नेगिटिव रिलेशन याद किजिए लास्ट क्लासिस में आपने पड़ा था i8 belief है confirming xy upon n sigma small xy upon n नहीं याद आ को वेडीस क्या होता है werden कि ही मार्ट्सवाइअ अपॉन मेंन को वेरियंस ओफ एक्स कि डीटा एक्स एनड वाई बतां दुनों में डहेशन कैसा है तो sigma x and y upon n, क्या मतलब है पता है आपको, x का उसकी mean के साथ में जो distance है, y का उसकी mean के साथ में जो distance है, small x and small y का multiple उनको submission divided by n, हाँ जे, तो आपको पता लगा, variance of x, variance of x, क्या होता है, आपको पता लगा न, x में से, x बार को minus करो, जो आएगा, उसका square divided by n, इसका मतलब क्या होँआ, sigma x square by n, यही होता है, clear है बच्चे, और standard deviation of x क्या होगा, standard deviation, under root, variance, भाई मेरी बात से सहमत हैं, आप ये सारी बाते समझ में आपको आ गई है, clear है, और आप formula समझे, पूरा का पूरा क्या है, covariance of x and y, x series है, y series है, उसका covariance ले लेना है, sigma x, y upon में n करकर करके, sigma x मतलब कि आपका x में x का mean minus करकर करके, y में y का mean minus करके, small y, small x, उसका multiply है, उसका sum और आप n कर लेना है, covariance of x, y, उसके बाद आपके पास में, आपके पास पर variance, under root variance of x, आप variance के ऊपर root डाल देंगे, तो वो standard deviation मन जाता है, और standard deviation को भी बताता है, जो कि आपका mean division बताता है, दूने एकी चीज़ होती है, नहीं, चेक करो, देखो, चाल बताया था, mean division चार, और standard deviation अपका 5, तो लब लब लब, close है, मैंने perfect, सबसे चूटने बोला, सबसे चूट बोला है, मैंने, अब बॉल पैंजल पर ने कुस्तों फरक लाए गई, क्लेर बच्छे, वेरियंस अफ एकस इन्टु वेरियंस ओव य और उसका अंडर रूट होता है, आप इसको बोल सकते हैं, वेरियंस के उपर रूट का होना, standard deviation, standard deviation का sign यह होता है, यह sign होता है standard deviation का, ठीक है, तो इसको standard deviation of x, standard deviation हों य भी कहते हैं, तो under root variance of x, into variance of y और variance को पर root का मत्तो था standard deviation का होना बास समझे चलिया the correlation between the the covariance between the length and breadth of the five items is the six covariance covariance आपका x का और y का क्या है six and their standard deviation are 2.5 and 2.6 जो standard deviation है क्या है 2.61 2.45 और एक और standard deviation है दो सीरीज होती है ना बच्चे correlation में कैट 2.61 अब find the coefficient of correlation between the length and weight अब coefficient of correlation मतलब भी समझाऊंगा मैं आपको coefficient of correlation क्या होता है उसके बार ही मताऊंगा फिलाल अब इस जितना समझा आप प्रोसेस को पर इस फॉर्मिले को आप सही से किसे डाजिस्ट कर लीजिए फ्रागे बोड़ेंगे हैं जी कोफिसेंट अफ को रिलेशन क्या होता है को वेरियंस एक्सन वाई याद आपको फार्मॉला अपन स्टनर डिएशन फेशन फेशन इंटिस इंट अवाई या रूट वेरिंस फेशन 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 न्टो मिम्स वाई तो अवरेंस का 6 तो इन डिएशन फेशन फेशन अविक का क्ट 2.45 का 2.61 to solve करेंगे इसको 6 6 divided 2.45 2.45 multiply by 2.61 6 upon 2.6.3945 ठीक है बच्चे एन 6 divided by 6.394 जब कैलकुलेटर हाँ दे मैं होना तो कोई चीज़ मुस्किन नहीं हो सकती है 0.9383 जितनी वैल्यू 1 होगी या 1 के क्लोज होगी उतनी ही जो है आपके पास पे आपका मीन ऑथेंटिक होगा है क्लियर है बात समझ गए है वन के जितनी नीरेस्ट वैल्यू होगी चीज़े उतनी ज्यादा आपस में रिलेटिड होगी झाल आपस्ट पीज़े उतनी ज्यादिक होगी झाल तूस्ट वैल्यू एक सिई एफ को वेरिंस अफ टेन पिर्स आइटम इस सेवन दस पिर मदलब न इक्विस टेन बच्छे आ एन को वेरिंस की बने and variance of x is 36 variance of x 36 standard division of x standard division of x root 36 क्या करेंगे standard division के लिए variance को पर root कर दो standard division के अच्छे हो जागा खर जूरत नहीं है पूछा नहीं है अब फिर वे ने बता दिया आपको ठीक है अब कर रहा है कि y minus y square this one equals to 9 एक दूसरी सीरीज की बारे बात कर रहा है क्या यह कर रहा है नहीं होना अच्छे है आपके पास में सिग्मा y minus y bar square equals to यह ऐसे होगा 90 यह क्या है y एक सीरीज है उसमें से उसका mean minus कर रहा हूँ division है फिर उसका मैं square कर रहा हूँ समझ रहे y सीरीज में से उसका mean minus कर रहा हूँ फृह नेगेटिब भी आए है तो में इसका square कर रहा अगर मैंने स्क्राप्र कर दिया अगर मैंने डिवाडिवाय यहां पर n कर दिया इस डिवाइब दिवाइब कर दिया समझेगा तो ज्या आगा मेरे पास में मेरे पास में क्या है फीयंस ha इस मता है मेरी उस और वाई नहीं आए अब डिया गट्राइं को कि एह गाल एकाउंट कर पर फिर इचो कर आए तो थे आप लोग आज आफेक कल एक लास से साफ लोग कि मैसेज भी दो कर रहा हूँ था ग्रूप में अकल बैचु भी मताया हुआ है बच्चों से पूछा था कल हाँ जी देखो हो जो तो आपके बहूं है हुआ है थेन गया झाल सकते ही इस कि फेले डिवादि भाइशन है कि ऑ अथी होदाय वेरींस फाभ को होगा अब और दो फार्मुल अ कोफिसेंट औफ कोरेलेशन के तो फर्मली कौन-कौन से हैं क्या पुछ रापसे फाइंड आउट आरार मतलब कोफिसेंट आफ कोरेलेशन के लिए और आर कैसे फाइंड करोगे को वेरींस ओफ एक्स नवाई तैबंड आपकर दो अंडरूट ओव एक्स कि वेरियंस एक्स विरिंस वाइजा फिरण डेविशन ऑफ एक्स और इस टाने डेविशन फार्मला क्या है इसका बताएज द्रा वो वेरियंस एक्साइन य अब कुछ भी लेख दो आपके आसे वेरियंस भी है इस्टेंड पोड़ करते हैं इस ट्रेंड डैविशन आफ एक्स इन्टांड डाविशन एपक्स आपके पास में सेवन इस्टांड डैविशन ऑफ एक्स इंटो इस्तेंड इमेशन आई या नहीं बताएज द याद हो गया पताओ बच्चे आपकी फीस्टों मेरे मेरे एक चप्टर में आपकी फीस्ट मतलब मानके चलिए वसूल हो गया एक चप्टर पड़ा दिया तो क्लेरे बच्चे समझ रहे हैं रेल्टियर क्लासिस लेके तो देखिए और इस बीस-पंद्रह अजार रुपए आउफ-लाइन में भरने के बाद भी आपको ना तो फॉर्मूला इजी करवा जाता है नहीं कुछ भी अलकि हमारी तरफ से पूरी कोशिट रहती है कि चीजें आपके लिए आसान से आसान हो आपका दिल खुश हो जाए कि भगवान ऐसा भी हो सकता है क्या कि पढ़ा इतनी आसान हो सकती है क्लेर है है हां जी नेक्स्ट कोशन देखो बस आपलों क्लासिस यूटुप बाई शेर नहीं करते हैं यार जा करके देखो हां जी the coefficient of correlation between the two variables x and y is the 0.4 कोई बात पर निकालना नहीं दिया हुआ है and their covariance is 10 फार्मला दो होई लगेगा coefficient of correlation का बस एक कोई मिस करके बैठा है if the variance of x is 9 find the second moment about the mean of the y series बताइए जारा सेकिंड मुमेंट सेकिंड मुमेंट का मतलब क्या variance of y बताने आपको क्या बताने variance of y बताने आपको कि अन की बैलो निकालिए मुमेंट अबाउट दा मीन ओफ वाई सीरिस मुमेंट अब दा मीन ओफ वाई सीरिस मतलब वाई में कितने आपके पास में कि मुमेंट है कितने एन है वाई सीरिस में कि मुमेंट मतलब आपको एन बताने आप कि अगर आपको कि अगर कि अगर कि अगरे वेरेंस वाई बताने आपको कि यहां समझेगा कि मुमेंट अबाउट दा मीन ओफ वाई सीरिस इसका मतलब चाहता है कि वेरेंस ओफ वाई इस फन खतम सवाल हम लागा वह लगा वह कर दो क्या आर एक्वल्स टू को वेरेंस एक्स वाई इन्टू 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 कि यहां आगया टैन इंटू टैन अपन फोर कि पच्चिस अपन थ्री स्टेनर डिवेशन और वाई क्या आगया पच्चिस वड़त थी एक पॉइंट थी आपको पता है वेरियंस के ऊपर रूट कर दोगे तो वेरियंस स्टेनर डिवेशन के उपर स्क्वाइर कर दोगे तो वेरियंस सिंबल सी बात है तो सब्सक्राइब सब्सक्राइं सब्सक्राइव निए एक पलस्टी सव्टाइव एकपलस्थ टंडाविशन ऑंवाइग पर स्केर तो वेरिएज का रूट करने का सनद आविशन सटैन्ड इविशन का स्केर कर देने का वापस आपको वेरिश कम जाएगा है 8.33 स्क्राइभ कर दो बिल्कुल सही हम आर दिया हुए सिग्मा एक्स वाई स्मॉल एक्स वाई मत्तब समुझ रहे हैं आपके स्टन दिशन ओव य एंड सिग्मा एक्स स्क्वार वेर देविशन फ्रॉंड रिस्पेक्टिव में फाइंड नंबर फाइटम एंद चलिकरिया कर दोगे करो बच्चे जड़ा कि पर तो बहुत हलका आपका पेपर में आता है लेकिन चलिए अगर आपके पास में यह बेस नहीं आया है उना तो कर पाऊगे आप डाटा एनलाइस का नहीं तो आप एंब्बे कर पाऊगे यह बात ध्यान रखिएगा तो इमांदारी से पड़ें पासिंग मार्क्स के लिए ना पड़ें नहीं तो सच्चा ही आपको पता है कि नोकरी फानेली आपकी काबिलियते मिलती है पीएशडी वाले हों अगर काबिलियत नहीं सरफ क्लास क्लास करते आगे बढ़ता चला गया पर नॉलेज नहीं उसके पास में तो इंटर्वियू में उनका पीएशडी और उनका एंफिल सारा का सारा धरा का धरा रह जाता है उनको घर बेज देते हैं सीधा और एक बारवी पास वाला अगर नॉलेज के साथ में उतर गया ने इंटर्वियू में तो कंपनी उसका सेलेक्शन करती है क्योंकि कंपनी को अप प्रेज आपकी है तो सारी पीएज़े निकल जाएगी अगे सो में से 33 नंबर आधे एवं थर्ड मार्ग स्लाकर करके आपको क्या लगता है कि आप नोलेग वाले बन गए है कि अगर कि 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 अगर निकाले बच्चेश कि अगर decade r equals to प्लाव होई फामला हमारा लगेगा r equals to covariance x y upon standard deviation of x multiply by standard deviation of y but covariance to given in a sigma गिया है आपको पसमे तो r equals to हैलो इसी मारेति का आ मंसे तो बनता है स्र इक्स वाई अपान् कि अपन स्टर्ण डिवीशिन ओफ एक प्र एक चीज निकाल लेते थे नो में रिधिकते हैं लिखतई क्रें कर दिया हुए वाई दिया हुआ है वकले लें यह असे लिए न शेखिते हैं y upon n strand deviation of x into y r की value कै? 0.8 sigma x y क्या मेरे पास पर? 60 upon n strand deviation of x नहीं है बस strand deviation of x नहीं है लेकिन निकलता कैसे strand deviation of x variance of x variance of x कैसे होता है? पता है आपको standard deviation of x basically क्या है नहीं पता ना आपको छोड़ो आपको नहीं पता तो जो चीद नहीं पता standard deviation of y पता है ना आपको क्या है 2.5 मैं जो मैं जो जो सी करता है नहीं पता आपको नहीं पता सिरी सी वात है तो 0.8 equals to 60 सरी है 2.5 solve करेंगे 60 upon n into 1 upon condition of x into 2.5 solve करेंगे तो हमारे पास में क्या result है 60 divided by 2.5 60 divided by 2.5 20 20 divided by this 0.8 divided by 24 equals to 1 upon n into standard deviation of x 0.8 divided by 24 क्या आया है चलिए कोई नहीं कर देते हैं 0.8 upon 24 equals to 1 upon n standard deviation of x क्या होता है variance of x ठीक ना variance of x और variance of x क्या होता है variance of x क्या होता है सिग्मा एक्स स्क्यार बाई एं बात समझ गए और सिग्मा एक्स स्क्यार क्या आपके पास में 90 इस पात को समझे आप कि सिग्मा एक्स स्क्यार कुछ करबड कर रहा है हमने upon n and variance of this sigma x स्क्यार बाई n एंसे एंड कर गया तो फिर फाइलो किसी फाइंड कर रहा हूं कुछ तो कर बुड़ोगा है देख लेते कोश्चन में एन एक वस्ट टैन तो सही आंसर आपको आप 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 यह रुट है ना दिस वन 0.8 upon 24 equals to 1 upon n into sigma x square in 2 जायेगा सिग्मा एक्स स्क्यार के हमारे पास पर 90 अपन एन ठीक है बच्चे अब एन यहां पर है तो इसको हम सॉल करेंगे आगई तो यह रसी पोकल हो जाएगा हमारे पास पर एन है तो इसको मैं लिख सतना हूं लोट एन इंटू रूट एन मैं पांच को उगना रूट 5 इंटू रूट 5 पांच इतो हूं रूट एन इंटू रूट एन लिख सतना एक देख का रूट है ठीक है 90 बचा रूट आपके पास में 90 बचा तो रूट 90 को मंटिप्लाइ कर देते हैं उसको पर स्क्वार कर देते हैं कि 90 का रूट 90 का रूट 9.48 तो क्या रिजल्ट आए का में हां सॉल कर देता हूं समय नहीं मेरे बस में पॉइंट एट अपॉन ट्विंटी फॉर इंटू और स्पेस नहीं सर क्या कैल्कुलिशन करूंगे यह कहा गया कि देखिए कि कुशिन के मेरे पास में इस वन थोड़ा था शुटा स्पेस में ही करना पड़ेगा देखो बच्चे आर इकवल्स टू फॉर्म्ला में अपना अप्लाई करते हैं को वेरियंस ओफ एक्स वाई अपॉन स्टनर डवीशन ओफ एक्स इंटू स्टनर डवीशन ओव य अब मेरे पास में सबसे पहले co-variance of x and y का formula क्या होता है co-variance of x and y का formula जो होता है वो होता है sigma xy upon me n clear है बच्चे तो co-variance of xy co-variance of x and y sigma xy तो मेरे पास में मुझे दिया हुआ है 60 पर मुझे यहाँ पर n के बारे में भी फिलाल नहीं पता है ठीक है और standard deviation of x क्या होता है standard deviation of x होता है variance of x और variance of x होता है sigma x square by n और sigma x square by n का मतलब हो गया sigma x square के हमारे है पास में 90 अपॉन एंड सिग्मा एक स्क्राइब करके हैं किसी method साब solve कर लिए बैटर है जिरो पॉंट एट इक्वल्स टू को वेरिंस ओफ एक्सेंड वाई तो को वेरिंस ओफ एक्सेंड वाई क्या है आपके पास में कि 60 अपॉन एन कि अन मल््टिप्लाई जूची नीचे आएंगे वह रिबस होके मल्टिप्लाई हो जाएंगे को विरिंस ओफ एक्स अंड स्ट एफिषिन ओफ x इंटो इंट इस प्ल्ट इफिश्न वाई नीचे आए गगा न तो वान पॉन इस्टेंड डिवेशन ऑफ एक्स क्या है मेरे पास में रूट 90 अपॉन एन अस्टेंड डिवेशन ऑफ वाई क्या है मेरे पास में 2.5 सॉलिशन में अगर आप करते हैं तो 60 डिवाइड बाई 2.5 24 तो 0.8 और यहां सॉल्ट करेंगे तो क्या हो जाएगा उपर 24 तो 24 आपका यहां नीचे आ गया सॉल्ट करेंगे तो क्या है आपके पास में वन अपॉन एन इंटू अंडर रूट 90 बाई एन रूट सॉल्ट करेंगे इसको वन अपॉन थर्टी इक्वल्स तो वन अपॉन अपॉन एन इंटू रूट 90 अपॉन रूट एन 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 वन अपॉन थर्टी इक्वल्स तो वन अपॉन एन वन अपॉन एन को में लिसेता हूना रूट एन इंटू रूट एन तो यह एन ही तो हुआ और इंटू रूट 90 बा रूट एन एक कट गया तो क्या है आपका 1 upon 30 equals to 1 upon under root 90 n यह आया cross multiply करेंगे तो क्या है हमारे पास में under root 90 n equals to 30 and 90 n equals to square कर देंगे 900 और यह कट गया n equals to square आपका 10 this one is your correct answer clear है बच्चे है समझ गये कि मैंने n को root n into root n लिए था कि मेरा वो जो है रूप मेरा वो कैंसल हो जाए उमिद करता हूं आपको यह चीजें जो है अच्छे से समझ में आ गई होंगे कैल काल पीर्शन कोपीसंट अब को रहलेशन फौर लिए यह रूमिद टेब रूममिज रिखल गईह को मुटी और यह प्रश्व और रिष्ज प था समिशन अप्रट्व डिटो अविशन अवट्यृ ऊच्ट्टव अच अच्ट्य॥ अच्ट माधिव दूच्ष्यं विश वाई फस्रू दिया हुआ है डैविशन क्या होता है small x and y इसका product का sum दिया हुआ है 24 clear बच्चे और आपके पास में observation 20 तो क्या formula होता है covariance xy upon standard division of x into standard division of y covariance कैसे निकलेगा आपका covariance तो है नहीं x और y तो sigma xy upon n होता है न तो sigma xy तो आपको दिया हुए न 24 और अपन n क्या दिया हुआ है आपका 20 वन पॉइंट टू आएगा चीक है अब आप formula लगा देख सकते हैं न और covariance of x and y आपके पास में कितना है 1.2 अपन standard division of x standard division of x क्या होँआ 10 and standard division of y क्या होँ बारा तो 1.2 upon 120 क्लेरे बच्चे जीरो कड़ गया जीरो पॉइंट जीरो जीरो एक ठीक है बच्चे अब करता हूं कि आपको formula के दिमाग में रम गया होगा चीजें आपको समझ में आगी होंगे लेकिन एक बार में कुछ नहीं होता बार बार देखना पड़ता है आपको तब चीजें आप बच्चे से कर पाएंगे अब अगली क्लासिस में हम आगे जाएंगे सेम कोशन प्रोग्राम में आया हुआ है दोजार पांच में छे में और 89 में तो आप यह मा सोचे कि प्राणा कोशन नहीं आते है 89 वाला दोजार पांच और छे में बैक टूबैक रिपीट मार गया और 89 कप था मेरे जनम से बहुत पह को करेंगे को रिलेशन चल्दी ही खतम कर सकते हैं थोड़ा और एफर्ट्स लगा अगर कि जल्दी स्पीड बढ़ाएं तो हम मिलते हैं मच्चे फिर नेस क्लासिस में थैंक यू थैंक यू सो मच